फ्रेंड्स, समय समय पर हमको atom के अंदर नए नए पार्टिकल मिलते हुए आ रहे हैं और इसके लिए सबसे बड़ा योगदान है large hadron collider का, जो कि एक particle accelerator है जिसमें दो पार्टिकल्स की आपस में टक्कर कराई जाती है और उस टक्कर के बाद जो चीज़ें हमें उन पार्टिकल्स के अंदर मिलती हैं उनकी स्टडी की जाती है। बेसिकली जब भी हम किसी चीज़ की स्टडी करना चाहते हैं तो उसके लिए हम उस चीज़ को पढ़ते हैं, उसके डिटेल में जाते हैं। जैसे अगर आपको इस किताब को पढ़ना है, इसकी स्टडी करनी है, तो आप दूर से ही देखकर इस किताब के बारे में कुछ नहीं बता सकते। उसके लिए आपको इस किताब को खोलना होगा, इसकी एक एक लाइन को पढ़ना होगा, तब जाकर आप उसकी स्टडी कर पाएंगे। तो ऐसे आप किसी चीज़ की स्टडी करते हैं। मान लीजिए यह एक बॉक्स है, यह बॉक्स किस चीज़ से मिलकर बना है यह आपको पता करना है, तो आप कैसे करोगे? तो इसके लिए हम उसको खोल कर देखेंगे कि वह किस चीज़ से मिलकर बना है। लेकिन अगर हम इस बॉक्स को खोल नहीं सकते और फिर भी हमको इसकी स्टडी करनी है तो हम कैसे करेंगे? तो इसके लिए हम उस बॉक्स को तोड़ देंगे और हम उसको तब तक तोड़ते रहेंगे जब तक हमको यह पता नहीं चल जाए कि यह किस पार्टिकल से मिलकर बना है, यह किस चीज़ से मिलकर बना है। तो यह थी बॉक्स की बात। इसको हम किसी भी बड़ी चीज़ से तोड़ सकते हैं, जैसे कि कोई हथौड़ा, इसको आसानी से तोड़ा जा सकता है। तो जैसे ही हम किसी चीज़ को तोड़ते हैं तो हमको दिखता है कि उसके अंदर क्या था और फिर हम उसकी स्टडी करते हैं कि इसके अंदर ये ये चीज़ें हैं। ऐसे ही हमने पार्टिकल्स को तोड़ा तो हमको मॉलिक्यूल्स मिले, मॉलिक्यूल्स को तोड़ा तो हमको atom मिले, और जब हम atom को तोड़ते हैं तो हमको उसके अंदर के पार्टिकल दिखने लगते हैं, नेगेटिव चार्ज वाले electron और पॉजिटिव चार्ज में न्यूक्लियस। तो जो हमको न्यूक्लियस मिला हम उसको भी देखना चाहते हैं कि इसके अंदर क्या है। तो पता करने का तरीका क्या है? उसको तोड़ दो। अब तोड़ने का तरीका क्या है? हम उसको किसी चीज़ से टकराएंगे, किसी चीज़ से हिट कराएंगे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम किसी चीज़ को ऐसे ही तो तोड़ते हैं, उसको किसी चीज़ से टकरा देंगे, उसको किसी चीज़ से हिट करा देंगे, और हिट करने के लिए हमको उसको हाई एनर्जी वाले पार्टिकल से हिट कराना होगा। अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि हमको न्यूक्लियस को तोड़ना है तो हम हथौड़ा लेकर आ जाएं। उसको तोड़ने के लिए हमको उसी के साइज़ के पार्टिकल से उसको हिट कराना होगा। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है कि अगर हमको न्यूक्लियस से किसी पार्टिकल की टक्कर करानी है तो उसके लिए हमको न्यूक्लियस के ही साइज़ की एक पार्टिकल की ज़रूरत पड़ेगी और उसको हाई स्पीड प्रोवाइड करानी पड़ेगी। वह क्यों? जैसे आप किसी चीज़ को तोड़ते हैं तो अगर आप धीरे से मारेंगे तो वह चीज़ नहीं टूटती, लेकिन अगर आप तेज़ मारेंगे, स्पीड से मारेंगे तो वह चीज़ टूट जाती है। यानी कि पार्टिकल के साइज़ के साथ साथ उसकी स्पीड भी काफ़ी मैटर करती है। लेकिन अब इसमें परेशानी क्या है? इसमें यह परेशानी है कि हम स्पीड कैसे प्रोवाइड करेंगे, atom की लेवल पर हम स्पीड कैसे प्रोवाइड करेंगे।
तो इसके लिए एक तरीका होता है। हम एक चार्ज पार्टिकल लेकर आते हैं और उस चार्ज पार्टिकल के अराउंड इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर देते हैं। जब इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होती है तो इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज पार्टिकल पर फोर्स लगाती है, जिसके कारण एक्सेलरेशन होता है। इसलिए चार्ज पार्टिकल की स्पीड बढ़ने लगती है और अगर स्पीड बढ़ जाएगी तो हम उस पार्टिकल की टक्कर न्यूक्लियस से करा देंगे और ऐसा होने पर न्यूक्लियस टूट जाएगा और हमको पता चल जाएगा कि उसके अंदर क्या होता है। लेकिन इसके लिए हमको एक बात का खास ध्यान रखना होगा कि मान लीजिए हम पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को न्यूक्लियस से टकराने के लिए भेजते हैं तो हमको इतनी स्पीड प्रोवाइड करानी होगी कि वह रिपल्सन के फोर्स को अपोज कर पाए। यानी कि जब हम पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल को न्यूक्लियस के पास लेकर जाएंगे तो न्यूक्लियस भी पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल पर एक रिपल्सन का फोर्स लगाएगा, जिसके कारण वह टकरा नहीं पाएंगे। अगर हम नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल यानी कि electron को भेजते हैं तो वह न्यूक्लियस के पास पहुंचते ही वह उससे चिपक जाता है, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में अट्रैक्शन का फोर्स होता है और electron का मास भी बहुत कम होता है, तो electron न्यूक्लियस को तोड़ नहीं सकता। इसका मतलब हमको पॉजिटिव चार्ज को सफिशिएंट स्पीड प्रोवाइड करानी होगी जिससे वह रिपल्सन के फोर्स को अपोज कर पाए और जाकर सीधा न्यूक्लियस से टकराए। तो हमको पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल पर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करनी होगी जिससे उस पर फोर्स लगेगा, उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होगी, उसकी एनर्जी इंक्रीज होगी, उसका एक्सेलरेशन होगा। और ऐसी मशीन जो यह सब काम करती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Particle accelerator. अब हम एक particle accelerator बनाना चाहते हैं तो बेसिकली छोटे स्केल पर हम cyclotron को बनाते हैं, जिसका नाम आपने पहले शायद सुना होगा अगर आप 12th class में पढ़ते हैं। अब मान लीजिए हमने 1 मीटर तक इलेक्ट्रिक फील्ड को अप्लाई किया और हमने पॉजिटिव चार्ज को उस इलेक्ट्रिक फील्ड में भेजा, उस पर फोर्स लगा, उसकी स्पीड बढ़ी, लेकिन कब तक स्पीड बढ़ी? सिर्फ 1 मीटर डिस्टेंस तक। उसके बाद स्पीड नहीं बढ़ी और हमने देखा कि इस स्पीड से हमारा काम नहीं बन रहा और अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड को बड़ा करने के लिए अपनी प्लेट्स को दूर दूर रखते हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो बड़ा हो जाएगा, लेकिन उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी और इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी हमको ज़्यादा चाहिए। तो हमको इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रॉन्ग भी चाहिए और लंबी भी चाहिए और दोनों चीज़ें एक संग हो नहीं सकती। तो इस परेशानी को दूर करने के लिए हमने एक और चीज़ का सहारा लिया, वो है मैग्नेटिक फील्ड का। मैग्नेटिक फील्ड चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन को चेंज कर देती है। तो हमने एक ऐसा डिवाइस बनाया जिसमें दो मैग्नेट हैं और इलेक्ट्रिक फील्ड बीच में है। इसका डायग्राम आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा। बीच में एक सोर्स है जो कि पॉजिटिव चार्ज को फायर करता है अब पॉजिटिव चार्ज जब इलेक्ट्रिक फील्ड में होता है तो उस पर फोर्स लगता है, उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती है। वेलोसिटी तब तक इंक्रीज होती है जब तक वो इलेक्ट्रिक फील्ड में है, लेकिन जैसे ही वो मैग्नेटिक फील्ड में आता है तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो जाती है। लेकिन यहाँ पर एक और परेशानी आती है कि जब वो उसकी डायरेक्शन चेंज होती है तो जब वो वापस से इलेक्ट्रिक फील्ड में एंटर करता है तो इलेक्ट्रिक फील्ड एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में है और वो पॉजिटिव चार्ज उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो इस हिसाब से उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होने की बजाय घट जानी चाहिए, कम हो जानी चाहिए। तो इस परेशानी को दूर करने के लिए हम एक ऑसिलेटर लगाते हैं। यह ऑसिलेटर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन को चेंज करता रहता है पॉजिटिव चार्ज के हिसाब से, यानी कि जब पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में रहेगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन भी उसी डायरेक्शन में रहेगी, और जब वो वापस से मैग्नेटिक फील्ड से डायरेक्शन चेंज करा के आएगा तो ऑसिलेटर इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन को फिर से चेंज कर देगा। तो ऑसिलेटर का काम इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन चेंज करने का होता है। अब पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में होता है तो उसकी वेलोसिटी इंक्रीज होती है, जब वो मैग्नेटिक फील्ड में जाता है तो उसकी डायरेक्शन चेंज होती है। तो ऐसे ही यह प्रोसेस, यह साइकिल रिपीट होती रहती है। मान लीजिए एक बार इलेक्ट्रिक फील्ड में जाने पर उसकी स्पीड 10 इंक्रीज होती है, तो अगर उसने 1000 साइकिल कर ली तो उसकी स्पीड 10,000 गुना ज़्यादा तेज हो जाती है। यानी कि उस पॉजिटिव चार्ज की स्पीड कितनी हो गई, 10,000 गुना ज़्यादा इंक्रीज हो गई। तो हम उसको एक दूसरे पॉजिटिव चार्ज से हिट करा सकते हैं और अपनी स्टडी कर सकते हैं। तो यह थी cyclotron की बात। cyclotron की तरह ही उसी के प्रिंसिपल पर बेस्ड large hadron collider भी सेम तरीके से वर्क करता है, लेकिन काफ़ी बड़े स्केल पर। वह भी एक तरीके का particle accelerator है। बिल्कुल cyclotron की तरह ही उसमें भी पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल की स्पीड को बढ़ाया जाता है, आपस में टकराया जाता है और इस टक्कर के बाद हमको उन पार्टिकल में से डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें देखने को मिलती हैं। इसी तरह ही गॉड पार्टिकल की डिस्कवरी हुई। Large hadron collider क्या है, एक तरीके का cyclotron ही है। उसमें भी इलेक्ट्रिक फील्ड होती हैं, उसमें भी मैग्नेटिक फील्ड होती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, cyclotron के बारे में बहुत सी बात मैंने आपको इस वीडियो में नहीं बताई, क्योंकि इससे इस वीडियो की लेंथ काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। मैंने आपको इसका सिर्फ प्रिंसिपल बताया है। इसमें कुछ लिमिटेशन भी हैं, जैसे एक फिक्स लिमिट के बाद हम पॉजिटिव चार्ज की स्पीड को नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि ऐसा होने पर positive charge out of step हो जाएगा, हमारा ऑसिलेटर आउट ऑफ स्टेप हो जाएगा। यानी कि ऑसिलेटर जब इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन को चेंज करता है तो पॉजिटिव चार्ज ऑसिलेटर के हिसाब से उस समय इलेक्ट्रिक फील्ड में पहुंच नहीं पाता। ऐसा होने पर positive charge out of step हो जाता है। इसका मतलब स्पीड बढ़ने की बजाय घटने लगती है। अब आउट ऑफ स्टेप क्यों होता है, इसका एक रीज़न है, क्योंकि ये जो particle accelerator हैं इनमें स्पीड ऑफ लाइट को अप्रोच करने लगती है। और आइंस्टीन की रिलेशन के अनुसार अगर कोई बॉडी स्पीड ऑफ लाइट को अप्रोच करती है तो उसका मास इंक्रीज होने लगता है, यानी कि जो पॉजिटिव चार्ज है उसका मास इंक्रीज होने लगेगा और मास इंक्रीज होने के कारण वो आउट ऑफ स्टेप हो जाता है। फ्रेंड्स, मैंने आपको इसे large hadron collider से इसलिए नहीं समझाया क्योंकि cyclotron को समझाना काफ़ी आसान है। इसमें हमको केवल दो चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड में जाने पर चार्ज पार्टिकल की स्पीड इंक्रीज होती है और मैग्नेटिक फील्ड में उसकी डायरेक्शन चेंज होती है। इसका डायग्राम भी काफ़ी ईजी है, इससे आपको अच्छे से समझ में आया होगा। लेकिन दोनों ही पार्टिकल एक्सेलरेटर हैं। large hadron collider एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट है, इसमें सभी छोटी छोटी बातों का ध्यान रखा गया है। तो फ्रेंड्स, I hope आपको इस वीडियो में particle accelerator का कंसेप्ट ज़रूर समझ में आया होगा। अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइए। साथ ही साथ इसको अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली कोई वीडियो आपसे मिस ना हो पाए।